Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 41 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे practice set number 41 के क्वेश्चन नंबर वन को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में कौन एक शोध प्ररचना नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है परिकल्पनात्मक, ऑप्शन नंबर बी है परीक्षणात्मक, ऑप्शन नंबर सी है वर्णात्मक और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अन्वेषणात्मक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि परिकल्पनात्मक। शोध प्ररचना परीक्षणात्मक, वर्णात्मक व अन्वेषणात्मक होती है, ना कि परिकल्पनात्मक। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसे आंकड़े संग्रह की एक विधि के रूप में नहीं प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है अनुसूची, ऑप्शन नंबर बी प्रश्नावली, ऑप्शन नंबर सी अवलोकन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सारणीयन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सारणीयन। आंकड़ों का संग्रह करने के लिए अनुसूची, प्रश्नावली, अवलोकन व साक्षात्कार विधि का प्रयोग किया जाता है। सारणीयन विधि का प्रयोग सांख्यिकी विधि द्वारा किया जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक वैज्ञानिक पद्धति का चरण है? ऑप्शन नंबर ए परिकल्पनाओं का निर्माण, ऑप्शन नंबर बी है चरों का चयन, ऑप्शन नंबर सी है निदर्शन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सभी सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि परिकल्पनाओं का निर्माण। वैज्ञानिक पद्धति के आधारभूत चरण निम्न प्रकार हैं, जैसे परिकल्पनाओं का निर्माण, तथ्यों का निरीक्षण तथा संकलन, संकलित तथ्यों का वर्गीकरण व सारणीयन तथा वैज्ञानिक या प्रयोग सिद्ध जो है निष्कर निष्कर्षीकरण या सामान्यीकरण तथा नियमों का प्रतिपादन। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक शोध से सर्वाधिक लोकप्रिय एक माध्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है अंक गणितीय माध्य, ऑप्शन नंबर बी हरात्मक माध्य, ऑप्शन नंबर सी है गुणोत्तर माध्य और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अंक गणितीय माध्य। अंक गणितीय माध्य सामाजिक शोध का सर्वाधिक लोकप्रिय माध्य है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF अवेलेबल हैं, जिसे आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर रेगुलर इवनिंग में टेन पी एम पे एक मॉक टेस्ट कंडक्ट होता है, जो कि GIC लेक्चरर के लिए स्पेशली करवाया जा रहा है।
तो यदि आप GIC लेक्चरर के लिए जो है मॉक टेस्ट को देना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आप रेगुलर इवनिंग में कंडक्ट होने वाले मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, जहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे कंडक्ट होने वाला जो मॉक टेस्ट है वो बिल्कुल फ्री में है, उसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाता है। तो इस वजह से आप लोग जो है बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट जरूर करें। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, सहभागी अवलोकन का अपने अनुसंधान में किसने प्रयोग किया? ऑप्शन नंबर ए है लुंडबर्ग ने, ऑप्शन नंबर बी है मैलिनोवस्की ने, ऑप्शन नंबर सी है गुडे एवं हार्ट ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पार्सन्स ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैलिनोवस्की ने। मैलिनोवस्की ने संस्कृत के अध्ययन हेतु अपने अनुसंधान में तुलनात्मक पद्धति व सहभागी अवलोकन का उपयोग किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन परिकल्पना का स्रोत है? ऑप्शन नंबर ए सामान्य संस्कृति, ऑप्शन नंबर बी है समरूपता, ऑप्शन नंबर सी है वैज्ञानिक सिद्धांत और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सभी सही हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सभी सही हैं। परिकल्पना के स्रोत निम्न है, जैसे कि संस्कृति, विज्ञान, समरूपता, व्यक्तिगत अनुभव, रचनात्मक चिंतन, अनुभवी व्यक्तियों से परिचर्चा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी विज्ञान की एक विशेषता नहीं है? ऑप्शन नंबर ए सार्वभौमिकता, ऑप्शन नंबर बी प्रयोजनवाद, ऑप्शन नंबर सी साम्यवाद और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी निष्पक्षता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रयोजनवाद। विज्ञान से तात्पर्य ऐसे व्यवस्थित एवं वस्तुनिष्ठ ज्ञान से है जिसका सत्यापन इंद्रियों के माध्यम से किया जाना संभव है। प्रयोजनवाद विज्ञान की विशेषता नहीं है। विज्ञान की विशेषता है सार्वभौमिकता, साम्यवाद, निष्पक्षता और संगठित संशयवाद। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी वैज्ञानिक पद्धति की एक विशेषता नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है अनुभववाद, ऑप्शन नंबर बी उद्देश्यवाद, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है प्रामाणिकतावाद और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संदेहवाद और लास्ट दिया गया है मूल्य निर्णय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा option number C, option number E यानी कि मूल्य निर्णय। मूल्य निर्णय वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता नहीं है। मूल्य निर्णय का लक्ष्य क्रियात्मक इनसाइट्स को ढूंढना है जो निर्णय लेने को सूचित कर सकता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा अनुसंधान के चरणों का सही अनुक्रम है? पहला दिया गया है परिकल्पना का परीक्षण, दूसरा दिया गया है समस्या निरूपण, तीसरा दिया गया है नमूना अभिकल्पना, चौथा है साहित्य का साहित्य की समीक्षा और पांचवा दिया गया है आंकड़ा विश्लेषण। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहले नंबर पे आएगा समस्या निरूपण। कौन सा आएगा? पहले नंबर पे आएगा समस्या निरूपण, दूसरे नंबर पे आएगा साहित्य की समीक्षा, दूसरे नंबर पे आएगा साहित्य की समीक्षा, तीसरे नंबर पे आएगा नमूना अभिकल्पना, चौथे नंबर पे आएगा परिकल्पना का परीक्षण और पांचवें नंबर पे आएगा आंकड़ा विश्लेषण। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, दो कथनों पर विचार करें और सही उत्तर चुनें। पहला दिया गया है सिद्धांत हमारे तथ्यों की समझ को विवश करते हैं और दूसरा कथन दिया गया है आश्चर्यजनक आश्चर्यजनक तथ्य नए सिद्धांत का नेतृत्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक और दो दोनों सही हैं। सिद्धांत हमारे तथ्यों की समझ को विवश करते हैं एवं आश्चर्यजनक तथ्य नए सिद्धांतों का नेतृत्व करते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक अनुसंधान डिजाइन नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है निरूपण डिजाइन, ऑप्शन नंबर बी वर्णात्मक डिजाइन, ऑप्शन नंबर सी परिचालन डिजाइन, ऑप्शन नंबर डी नैदानिक डिजाइन और लास्ट है ऑप्शन नंबर ई प्रयोगात्मक डिजाइन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि परिचालन डिजाइन। किसी अन्वेषण की एक ऐसी तार्किक एवं व्यवस्थित योजना जो तथ्यों के संकलन, विश्लेषण तथा मूल्यांकन का मार्ग प्रशस्त करती है, शोध अभिकल्पन जो है कहलाती है। निरूपण डिजाइन, वर्णात्मक डिजाइन, नैदानिक डिजाइन, प्रयोगात्मक डिजाइन तथा अन्वेषणात्मक डिजाइन शोध अभिकल्प के मुख्य प्रकार हैं, जबकि परिचालन डिजाइन जो है यह अनुसंधान डिजाइन नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, परंपरागत रूप से निम्नलिखित में से कौन सा प्रायोगिक अनुसंधान डिजाइन का एक प्रकार नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है केवल डिजाइन के बाद, ऑप्शन नंबर बी है केवल डिजाइन से पहले, ऑप्शन नंबर सी डिजाइन के बाद और पहले और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी नियंत्रण समूह डिजाइन के बाद और पहले। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केवल डिजाइन के पहले। परंपरागत रूप से केवल डिजाइन से पहले प्रायोगिक अनुसंधान डिजाइन नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, दो चरों के बीच के संबंध एक अस्थायी अनुमान को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है अनुसंधान प्रश्न, ऑप्शन नंबर बी है उद्देश्य, ऑप्शन नंबर सी है अनुसंधान के क्षेत्र और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी परिकल्पना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि परिकल्पना। दो चरों के बीच के संबंध के एक अस्थायी अनुमान को परिकल्पना कहा जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि दो चरों के बीच के संबंध के एक अस्थायी अनुमान को क्या कहते हैं, तो उसे परिकल्पना जो है कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, एक शून्य परिकल्पना बताती है कि दो चर, ऑप्शन नंबर ए है पर्याप्त रूप से संबंधित, ऑप्शन नंबर बी आंशिक रूप से संबंधित, ऑप्शन नंबर सी सशर्त संबंधित और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रयोजन मूलक संबंधित और लास्ट है ऑप्शन नंबर ई असंगत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ई यानी कि असंगत। एक शून्य परिकल्पना बताती है कि दो चर असंगत हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि फ्रेंड्स यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि एक शून्य परिकल्पना बताती है दो चर असंगत है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में निम्नलिखित में से असत्यकरण की वकालत किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है टी एस कुहन ने, ऑप्शन नंबर बी कार्ल पॉपर ने, option number C C Wright Mills ने, option number D Louis A Kosher ने और लास्ट है option number D R V Braithwaite ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कार्ल पॉपर ने। असत्यकरण की वकालत कार्ल पॉपर ने की थी। इस अवधारणा के अनुसार विज्ञान का प्रमुख लक्ष्य प्राकल्पनाओं की रक्षा करने प्राकल्पनाओं की रक्षा करना नहीं अपितु उनका खंडन करना जो है होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, एक अवधारणा क्या करने में सहायक करती है? ऑप्शन नंबर ए है एक तथ्य यानी कि फिनोमेना की खोज, ऑप्शन नंबर बी एक घटना का वर्णन, ऑप्शन नंबर सी है एक तथ्य की व्याख्या और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी एक तथ्य का वर्गीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एक तथ्य का वर्गीकरण। किसी वस्तु, घटना अथवा प्रक्रिया के वैज्ञानिक प्रेक्षण एवं बोध के आधार पर निर्मित सामान्य विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए जिन विशिष्ट शब्द संकेतों का प्रयोग किया जाता है उन्हें वैज्ञानिक शब्दावली में अवधारणा यानी कि कॉन्सेप्ट कहा जाता है। यह तथ्य का वर्गीकरण करने में सहायता करती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने सूचना समाजों की अवधारणा का विश्लेषण किया है? ऑप्शन नंबर ए दिए गए एम कॉन्स्टल ने, ऑप्शन नंबर बी दिए गए जे लोटाई ने, ऑप्शन नंबर सी है एफ जेमसन ने और लास्ट है option number D J Baudrillard ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एम कॉस्टल्स ने। सूचना समाजों की अवधारणा का विश्लेषण एम कॉस्टल्स ने किया था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
आज हमारा अगला प्रश्न है, नल से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रश्नावली, ऑप्शन नंबर बी अवलोकन, ऑप्शन नंबर सी परिकल्पना और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी व्यक्तिगत अध्ययन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि परिकल्पना। नल अर्थात शून्य एक ऐसी परिकल्पना है जिसके द्वारा दो परिवर्तियों के बीच जो है शून्य यानी कि निराकारणीय संबंधों को प्रकट किया जाता है। शून्य संबंधों से तात्पर्य किसी प्रकार के संबंध ना होने से है या दो परिवर्तियों के बीच किसी प्रकार का अंतर नहीं होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सिद्धांत निर्माण की प्रक्रिया निम्न में से प्रारंभ होती है। ऑप्शन नंबर ए है अवधारणा से, ऑप्शन नंबर बी है शब्द से, ऑप्शन नंबर सी है उद्देश्यवाद से और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी विचार से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अवधारणा से। सिद्धांत निर्माण की प्रक्रिया अवधारणा से शुरुआत होती है। किसी वस्तु, घटना अथवा प्रक्रिया के वैज्ञानिक प्रेक्षण एवं बोध के आधार पर निर्मित सामान्य विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए जिन विशिष्ट शब्द संकेतों का प्रयोग किया जाता है उन्हें वैज्ञानिक शब्दावली में अवधारणा प्रत्यय संबोध कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि GIC लेक्चरर में हमारे द्वारा प्रोवाइड किए गए जो UP PGT के 120 plus practice set already provide किए गए हैं आप लोगों को, यदि आप एग्जाम से पहले पहले उनको सॉल्व कर लेते हैं तो आपको निश्चित ही एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प देखने को मिलेगी। तो आप लोग कोशिश करिएगा कि एग्जाम से पहले पहले UP PGT को, UP PGT में प्रोवाइड किए गए जितने भी practice set हैं उन सभी में आप जितने भी जो है ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर लेंगे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगी। और साथ ही साथ फ्रेंड मैं आपको इन्फॉर्म, इन्फॉर्म कर दूं कि आप लोगों के लिए UGC NET JRF की जो क्लासेस होंगी वो यू, GIC के जस्ट अगले दिन से प्रोवाइड होने लगेंगी। तो यदि आप जो है UGC NET JRF के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग जो है हमारे द्वारा प्रोवाइड किए गए जितने भी प्रैक्टिस है, मेरा जो टारगेट है वह UP PGT की तरह 100 प्लस practice set का टारगेट रखा हूँ, ठीक है। तो आप लोग जो है उन सभी practice set को यदि एग्जाम से पहले पहले रेगुलर जो है जो प्रोवाइड किए जाएंगे उनको सॉल्व करेंगे तो आपका UGC NET JRF में सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता है। जैसे कि हमने UP PGT में भी दावा किया था कि यदि आप जो है 120 प्लस practice set को सॉल्व कर लेते हैं तो आपका UP PGT में सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। उसी प्रकार मैं दावा करता हूं कि UGC NET JRF के लिए यदि आप हमारे द्वारा प्रोवाइड किए गए जितने भी practice set होंगे यदि उनको आप रेगुलर हमारे साथ सॉल्व करते जाएंगे और रेगुलर जो UGC NET के लिए जो हम लोग जो है स्पेशली GS classes के टेलीग्राम चैनल पे जो आप लोगों को मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा और उसके मतलब practice set के साथ साथ यदि आप मॉक टेस्ट भी देंगे जो कि बिल्कुल फ्री में होगा तो आपको एग्जाम में सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि आप जब practice set को सॉल्व करते हैं उसके बाद जब उसी का आप टेस्ट देते हैं तो एक प्रकार से रिविजन भी हो जाता है और कंफर्म भी हो जाता है कि जो क्वेश्चन आपने गलत किए हैं उसके राइट आंसर क्या होंगे, ठीक है। गलत क्वेश्चन हमेशा माइंड में फीड हो जाता है कि हमने ये गलती की थी यहाँ पे और इसका राइट आंसर क्या होगा, तो आप लोग एग्जाम हॉल में जाके गलती नहीं करेंगे। तो आप लोग जो है UGC NET JRF के लिए बिल्कुल प्रिपेयर रहें। GIC के नेक्स्ट अगले दिन से आप लोगों के लिए उसका भी practice set प्रोवाइड किया जाएगा।
बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज के हमारा अगला प्रश्न है, कारण एवं प्रभाव के संबंध की व्याख्या हेतु सर्वाधिक उपयुक्त शोध प्रारूप कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया प्रयोगात्मक, ऑप्शन नंबर बी वर्णात्मक, ऑप्शन नंबर सी अन्वेषणात्मक और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी निदानात्मक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रयोगात्मक। किसी घटना, स्थिति अथवा समस्या के उत्पन्न करने वाले कारणों के खोज के उद्देश्य से किए गए अन्वेषण को व्याख्यात्मक या कारणात्मक शोध या अनुसंधान कहते हैं। इस प्रकार के शोध में घटना की व्याख्या की जाती है कि घटना क्यों उत्पन्न हुई है, ऐसा क्यों हुआ है, इसमें क्या के स्थान पर क्यों प्रश्न पर जो है ध्यान केंद्रित किया जाता है। सामान्यतः इस प्रकार के अध्ययन दो या अधिक चरों यानी कि परिपर्यों के बीच जो है संबंध खोजने से संबंधित होते हैं। ऐसे शोध अध्ययनों से में जो है क्षेत्र कार्य विधि अथवा प्रयोगात्मक विधि दोनों का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस प्रमाप में वास्तविक शून्य उद्गम होता है? ऑप्शन नंबर ए सांकेतिक सांकेतिक यानी कि नामिक प्रमाप, ऑप्शन नंबर बी है श्रेणी करक करण प्रमाप, ऑप्शन नंबर सी दिया गया अंतर प्रमाप और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अनुपात प्रमाप। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अनुपात प्रमाप। अनुपात प्रमाप में वास्तविक शून्य उद्गम होता है। आनुपातिक पैमाने की रचना तार्किकता के आधार पर की जाती है। इसकी शुरुआत एक निरपेक्ष शून्य बिंदु से होती है जिसमें गुण एवं विभाजन की प्रक्रिया अर्थपूर्ण बन जाती है। रोजमर्रा काम में आने वाले आयु एवं भार के पैमाने आनुपातिक के उदाहरण हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक दूरी का पैमाना किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन नंबर ए है बोगार्डस ने, ऑप्शन नंबर बी यंग ने, ऑप्शन नंबर सी लुंडबर्ग ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जेनिंग्स ने। तो इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बोगार्डस ने। व्यक्तियों अथवा समूहों के बीच पृथक्करण की भावना अथवा वास्तविक पाथर यानी कि सीमित सामाजिक संबंध या सामाजिक अंतरक्रियाओं में उत्पन्न किसी प्रकार का विंद सामाजिक दूरी का संकेत देता है। सामाजिक दूरी की भावना में बहुधा भय तथा विद्वेष निहित रहता है। सामाजिक दूरी को मापने का प्रयास ई एस बोगार्डस ने पूर्वाग्रह संबंधी मनोवृत्तियों के अपने अध्ययन में किया है। किसी व्यक्ति द्वारा अपने से भिन्न जाति या प्रजाति के पड़ोस में न रहने की भावना अत्यधिक सामाजिक दूरी और भिन्न जाति प्रजाति में विवाह की अनुमति सामाजिक निकटता को प्रकट करती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्नों की एक स्तरीय सूची पर आधारित साक्षात्कार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि संरक्षित साक्षात्कार। संरक्षित साक्षात्कार साक्षात्कार दिग्दर्शिका पर आधारित होता है, जो कि प्रश्नावली से थोड़ा भिन्न होता है। वास्तव में यह साक्षात्कारकर्ता द्वारा तैयार किए गए विशेष हिंदुओं और निश्चित प्रश्नों का एक समूह होता है। यह साक्षात्कार अपने किसी भी अवयव के साथ किसी प्रकार के समायोजन की अनुमति नहीं देता। इसका उद्देश्य यह होता है कि साक्षात्कारकर्ता के पूर्वाग्रह को कम से कम किया जा सके और समस्त प्रक्रिया में अधिक से अधिक अनौपचारिक आ सके। इस प्रकार का साक्षात्कार परिमाणात्मक अनुसंधान में जो है प्रयुक्त होता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसका, निम्नलिखित में किस एक आंकड़ों के संग्रह की एक विधि के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है अनुसूची, ऑप्शन नंबर बी प्रश्नावली, ऑप्शन नंबर सी अवलोकन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सारणीयन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सारणीयन का। आज हमारा अगला प्रश्न है, तथ्य संकलन की किस पद्धति को सामाजिक सूक्ष्मदर्शन यंत्र कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है तुलनात्मक पद्धति, ऑप्शन नंबर बी व्यक्तिगत अध्ययन पद्धति, ऑप्शन नंबर सी प्रकार्यात्मक पद्धति और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ऐतिहासिक पद्धति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि व्यक्तिगत अध्ययन पद्धति। किसी एक प्रकरण यानी कि केस के गहन सूक्ष्म एवं सर्वगीण अध्ययन को व्यक्तिगत अध्ययन कहते हैं। एक प्रकरण एक व्यक्ति, एक संस्था, एक परिवार, एक समुदाय या संगठन, एक घटना, एक व्यवस्था या एक संपूर्ण संस्कृति हो सकती है। यह उपागम सर्वेक्षण शोध से भिन्न है, जिसमें घटनाओं के क्रम, व्यक्तियों के प्रेरणाओं और सामाजिक संबंधों के अध्ययन पर अधिक बल दिया जाता है। इसके तथ्य संकलन की इस पद्धति को सामाजिक सूक्ष्मदर्शक यंत्र कहा जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन एक शोध प्ररचना नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है परिकल्पनात्मक, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है हमारा परीक्षणात्मक, ऑप्शन नंबर सी है वर्णात्मक और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अन्वेषणात्मक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से जो है पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था, जिसका मैक्सिमम लोगों ने जो है सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि परिकल्पनात्मक। ठीक है, परीक्षणात्मक, वर्णात्मक और अन्वेषणात्मक, इन तीनों का जो प्रयोग है यह एक शोध प्ररचना है, जबकि परिकल्पनात्मक जो है यह शोध, यह शोध प्ररचना नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्नों की वह तालिका जिसमें शोधकर्ता प्रश्नों के उत्तर भरता है निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर ए है साक्षात्कार निर्देशिका, ऑप्शन नंबर बी साक्षात्कार अनुसूची, ऑप्शन नंबर सी प्रश्नावली और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अवलोकन निर्देशिका। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें।
और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसिडर करेंगे। और फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।